तो गाड़ी गुड़ी केंता अमाद कर सो गाड़ी गुड़ी कला जाएगी पर गाड़ी गाड़ी अधिक है अधिक करा है अधिक कर आए अधिक कर आओ बोलेगे नहीं चैनल निया लड़का जो है गिर गया था तो उसको हमने 108 बुला के उसको अश्चवाफ में भेज रहे हैं यह जागरूप नाग रिखते दिनों ने उनको स्वत्विक जो है 108 को बुला जो उनको बेजा है यह मारता स्थे भाईया भाईया जी राज गोश्वामी दी होगे यह हमारे पंकज भठी होगे औ और आमने उनको एक साथ में भेज दिया है इलाज किते धन्यवाद जय शिर्ण जय शिर्ण अभी जो डुलगटना हुई थी हमारे राजपलोड में जो क्लड़का घायल हो गया था गिरके अपने एक्टिवा से तो उसको हमने अपने जागरूप नाईजिगों के साथ मिलक तो वही मैं अभी इस वक्त रात के वक्त में भी अपने उपनी अंत्रक साथ को रिपोर्ट करने हैं कि हमने इस तरह का कारे किया है तो वही आज में अपने इसके साहुची को जो मारे नांग शुक्चा के एक करमट और 24 घंटे अभी देखो इस जागरूप हैं बिलकुल त को ने देखा कि हमारे जो पोस्ट वाडन संजयमन साव हैं और इन्होंने प्रास्ते विहीं एक ऐसी दुर्ण घटना हुई और इन्होंने अपनी तुरंत गाड़ी रोक करके इस प्रकार की कुईक सर्विस करी जिससे कि उसकी जाट बज गई लड़के की और उसको तुरंत पहुंचाया गया हमारा जो नागरिश रच्छा का मेन पार है वहीं तुरंत क्विक सर्विस करनी होती है और उसको बिकुन्य स्वार्थ भाव से करते हैं और जहां पर कोई नपहुंच प्रके तुरंत जाकर के उसको सहायता दी गई और जो हमारे प्रकार काम करना है जिस प्रकार से मल साम ने किया और इसको आगे भी ऐसे ही बढ़ाते रहना है कभी हमारे नागजी सुरच्छा का मेन जो करतब भी है उसको हम निभा सकते हैं मैं भाविस में आसा करता हूँ कि सभी वार्डर्स इसी प्रकार से काम करते रहेंगे तो हमारा निष्ची तोर पर हमारा जो सिविल डिफेंस डिपार्टमेंट है यह कुछी समों में जो है प्रकत पर आगे हो जाएगा आज हमारे पास नागजिश चुरक्षिया सिविल डिफेंस के दो मुख्य अधिकारी डोग है हमारे पास उपनी अंतरक नागजिश चुरक्षिया साउ जी है और ICO काला जी है तुमने पूछना चाहते हैं इनसे कि यह नागरिश चुरक्षा क्या और इसके बारे में कुछ बताएंगे इसके कौन-कौन इसमें जॉइन कर सकते हैं उनके करतवे क्या हैं और उनको क्या-क्या चीज इसमें सहुरीते मिलेगी कि जैसे कि हम जानते कि यह गौर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो हैं ग्रह मंत्रा लेका अंदरा आता है तो इसमें क्या-कैस हो है आप बताएंगे कुछ कि मल जी धन्यवाद आपने एक तो मौका दिया मैं सबसे पहले आपकी फ़रास परस्ट करना चाहूंगा कि जो साहु जी है वो हमारे सरवोच पदा अदिकारी जनपत के डिप्टी कंट्रोलर है और वो वैतनिक है और मैं उसकी एक डिविजन का इंसिडेंट कंट्रोलिंग सब्सक्राइब करना चाहिए क्या फाइदा होता है मैं आपके संग्यार में लाना चाहूंगा कि वैसे जैसे कि भारत का संविदान हमें मूल अधिकार देता है और चाहता है कि मैं अपने देश के लिए कुछ करूं समय आने पर उतरे सरकारी की में नहीं जा सकता तwh लेकिन वो चाहते हैं कि समय समय पर हम अपने देश के लिए कुछ कर से कि तो नागरिक सुरक्षा से भारा सरकार घरे मंतरा परते सरकार घरे मंतरा लेकर अधिन आने वाला एक उकरम है और इसमें जो है देश कर दित्य सhmenपारी से इसे लोगों में इंका चैन किया जाता है और इसकी चैन पर किया बिल्कूल जैसे एक सरकारी, अधिकारी का चैन होता है उसी प्रकार से होती है सेक्टर और जो हमारा पोस्ट वार्डन है और जो सेक्टर वार्डन है वो उन व्यक्तियों को चैनित करते हैं नामित करते हैं और नाम प्रस्तावित करते हैं उनको मीटिंग में बुलाते हैं देखते हैं उनके बारे में जान इस फोलको और जगह से भी से क्याने यान बॉरी सितना ऑसे यह वेक्ति जो वी रिपत के लिए तो उसके नाम की ख्णी करते और पुरी प्रक्रिया चाहिकार से गर्षटर को स्वेस्ट्री तरफ सी परकार करेंट आएvertर य। छूट मिलती है इसी प्रकार से इसमें दो वर्ष की छूट भी दी जाती है जिस प्रकार से एक सामानिय नागरिक को कुछ एवार्ड नहीं दिये जाते जैसे डीजी मैडल है यह कि वल जो है सरकारी अधिकारियों या सरकारी विबाक के कर्मचारियों को मिलता है अधिकारियो के समय जो हमारे civil defense warden होते हैं इनको विशेश अधिकार जो act है वो विशेश अधिकार देता है और जिसकी वज़े से जो है इनकी सेवाएं जो है भारा सरकार लेती है और अपने से जहें कि प्रभावसाली को निऊचार के यह सेथाब एक अपने लोगों को निर्जेश देते हैं आपात काल के समय जो सरकार्य अधिकारी सरकारी विभाग हैं वह अपने कारियों में व्यस्थ हो जाते हैं और जंटा की विवस्था होती हैं वह बार अंदेखी बाराई वाग एक्ट के अंतरकत आता जो चुम्ट्रविए सब डिस्टिक मजिस्टर अगता जाता है और डिप्टी कंट्रोलर के अंतरकत आ जाता है यह सारे वाग बैठते हैं सिविल डिफेंस के निया और यहां पर मैं एक बात भी और बताना चाहूंगा यहां हमारे देरादुन में सिविल डिफेंस का जो रूम है या कंटोर्टू में वहां पर हॉट लाइन सर्षावा से लगेगी है तो जब भी रैड सिगनल हवाय अमलेगा या यलो सिगनल जब भी आएगा तो सबसे पहले इंफरमेशन सिविल डिफेंस को ही मिलेगी और वो सिविल पर दिया है खुराना साहब जो इनोवेटिव हैं उन्होंने होंगाड की भी एक पैचान बनाई है और मुझे लगता है कि वो हमारे जो नम नियुक तो डिप्टी कंट्रोलर साहब है साहू सर वो उनके माध्यम से ये जो सिविल डिफेंस से ये भी एक उचायों को होता है और वो सक्रिय हैं इसमें और जल्दी ही जो है इसके अच्छित परणाम भी में तो मैं आवान करता हूं सभी लोगों को कि सिविल डिफेंस जॉइन करें अपने चेतर के सिविल सेक्टर वार्डन को पहचाने अपने चेतर के पोस्ट वार्डन को पहचाने और अपन में चेतर में क्या क्या सिविल डिफेंस प्रसिक्शन दे रही है उसमें प्रति भाग करें मॉख डिल दोती है उसमें प्रति भाग करें थैंक यू धन्नेवाद